हेलो डियर फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। और पुरानी बेकार शॉल तो हम सभी लोगों के पास में होती है और शॉल का जो कपड़ा होता है वो इतना अच्छा होता है कि ये जो शॉल होती है ना वो ख़राब नहीं होती है। तो ये देखिए, ये जो शॉल है मेरे पास वो मैंने बहुत दिन इसको यूज किया है। ये आठ दस साल पुरानी शॉल है। तो यदि देखिए आपके पास भी कोई पुराना शॉल है और आप उसको यूज करके बोर हो गए हैं और उसको आप फिर से रीयूज करना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये वेलवेट का शॉल लिया था, तो इसके नीचे तरफ ये देखिए थोड़ा कट पे डिज़ाइन थी तो उसको हमको कट करके निकाल देना है। तो ये देखिए दोनों तरफ किनारों से इसको ना हम कट करके निकाल देंगे और बहुत ही जल्दी ये आइडिया आप बना के रेडी कर लेंगे। और आपके घर पे यदि छोटे बच्चे हैं तो आज की ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है। तो आपके पास बड़ा शॉल, छोटा शॉल, जो भी शॉल है आपको उसको इस तरीके से देखिए डबल करके फोल्ड कर दीजिएगा। इस तरीके से कपड़े को फैला के अच्छे से उसको फोल्ड कर लीजिए। और अब आपको लेना है पिन और देखिए इसको चारों तरफ से इस तरीके से आपको पिन अप कर लेना है, जिससे कि जब आप इस पे देखिए सिलाई लगाएंगे ना तो कपड़े देखिए फिसलेंगे नहीं, आपकी जो सिलाई है वो बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाएगी। तो मैंने चारों तरफ से इसको देखिए पिन अप कर लिया है और बीच पे भी हम एक दो जगह पे पिन अप कर देंगे। अब ये देखिए किसी भी एक तरफ से हमको स्टार्ट करना है तो इस तरीके से दो इंच पे देखिए हमको ना निशान लगाना है, लंबे लंबे इस तरीके से हमको निशान लगा के रेडी कर लेना है। तो दो इंच पे यहाँ पे मैं इसकी दूरी रख रही हूँ, तो जितने भी हम निशान लगाएंगे वो हमको दो इंच के गैप पे ही लगाना है। तो ये देखिए इस तरीके से हमको पूरे कपड़े पे दो दो इंच का गैप दे के इस तरीके से सिंपल सिंपल निशान लगा के रेडी कर लेना है पहले तो। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ निशान इस तरीके से लगा के रेडी कर लिए हैं। अब हमको पूरे कपड़े पे ना सेम तरीके से इसी तरीके से हमको पूरा इसको देखिए निशान लगा के रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने पूरे कपड़े पे ये निशान लगा के रेडी कर लिए हैं। अब हमने ये जो निशान लगाए हैं उनके ऊपर ही हमको सिलाई लगाना है। और यदि आपके पास देखिए सिलाई मशीन नहीं है तो आप ये जो निशान हमने लगाए थे उन पे आप देखिए हाथ से भी सिलाई लगा सकते हैं। ये जो आइडिया है वो बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है। बस आपको सिंपल सिंपल सिलाई लगानी है और इस तरीके से आप देखिए doormat बना सकते हैं, फ्लोर मैट बना सकते हैं, gadda बना सकते हैं, रजाई बना सकते हैं। और भी बड़े साइज पे आप देखिए कार्पेट बना सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप इस ट्रिक से बना सकते हैं। तो देखिए दो इंच का गैप देके जो मैंने निशान लगाए थे बस उनके ही ऊपर हमको सिलाई लगानी है। और ये ना थोड़ा सा वेलवेट का शॉल था मेरा, तो मैंने जो निशान लगाए थे वो ना अच्छी तरीके से देखिए दिखाई नहीं दे रहे हैं वीडियो पे, पर मुझे दिखाई दे रहे थे। तो जो मैंने निशान लगाए थे ना दो इंच का गैप दे के, बस मैंने उनके ही ऊपर मैंने सिलाई लगाई है। तो इसको देखिए पूरा हमको ना सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लेना है। लंबी लंबी बस हमको सिलाई लगानी है। और फिर मैं आपको बताऊंगी कि इस पे हमको किस तरीके से उसको ना भर के रेडी करना है। बहुत ही आसान है। आपके पास यदि सिलाई मशीन है तो आप सिलाई मशीन से सिलाई लगा लीजिए, जल्दी जल्दी ये रेडी हो जाएगा। नहीं तो आप देखिए हाथ से भी बीच बीच पे बारीक बारीक टाँके लगा के इसको रेडी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये आइडिया है और पुरानी बेकार शॉल तो हम सभी लोगों के पास में होती ही है। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से देखिए गैप कर करके मैंने सिलाई लगा ली है। और ये जो लास्ट पे था ना तो उस पे भी ये देखिए इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे। और ये जो शाल का जो कपड़ा था तो ये वेलवेट का कपड़ा है, तो देखिए इस पे आपको कोई भी पाइपिंग वगैरह की कोई भी झंझट नहीं है। इसके जो कपड़े के जो धागे वगैरह होते हैं ना वो बिल्कुल भी नहीं निकलते हैं। तो इस पे देखिए जब आप इस तरीके से कार्पेट, doormat, फ्लोरमेट जो भी बनाएंगे तो देखिए बिना पाइपिंग के भी ये बनके रेडी हो जाता है। अब ये देखिए मैंने इस तरीके से सिलाई लगा ली और मैंने दूसरे कलर के धागे से मैंने सिलाई लगाई है जिससे कि आपको अच्छे से ये दिखाई दे। अब आपके पास जो भी पुराने बेकार दुपट्टे हैं आप उनको ले लीजिए। और पुराने बेकार दुपट्टे भी हम लोगों के पास में होते ही हैं, तो दुपट्टे से ये बहुत ही जल्दी जल्दी बन के रेडी हो जाता है। शिफॉन का दुपट्टा है तो शिफॉन का दुपट्टा ले लीजिए, कॉटन का दुपट्टा है तो कॉटन का ले लीजिए। यदि शिफॉन का दुपट्टा है तो उसको देखिए इस तरीके से ना हमको डबल कर लेना है। तो यहाँ पे ये देखिए सेफ्टी पिन लेना है और दुपट्टे को इस तरीके से डबल करके देखिए बीच पे सेफ्टी पिन को मैंने लगा लिया है। और बस ये देखिए धीरे धीरे हमको इस तरीके से जैसे हम सलवार पे नाड़े वगैरह डाल के रेडी करते हैं ना, बस वैसे ही हमको इसको देखिए आगे की तरफ बढ़ाते जाना है। और दूसरे, दूसरी तरफ भी देखिए खुला हुआ है तो ये आसानी से देखिए निकल जाएगा। तो इस तरीके से देखिए बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो गया है। तो एक देखिए मैंने इस तरीके से भर के रेडी कर लिया है और ये जो बचा हुआ जो दुपट्टा है उसको बाद में हम कट कर देंगे। और ये जो कॉटन का दुपट्टा है ना, यदि आपके पास कॉटन का दुपट्टा है तो कॉटन का दुपट्टा इस तरीके से हमको देखिए सिंगल लेना है, क्योंकि कॉटन का जो दुपट्टा होता है वो थोड़ा मोटा होता है। अब ये देखिए जैसे हमने पहले वाले दुपट्टे को डाल के रेडी किया था वैसे ही हम इसको दूसरे वाले दुपट्टे को भी डाल के रेडी कर लेंगे। और जो भी एक्स्ट्रा जो दुपट्टा बच जाता है उसको कट करके हम दूसरी तरफ भी इसको देखिए भर के हम इस तरीके से रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए दूसरी तरफ से मैंने इसको निकाल लिया। बहुत ही इजी है, बहुत ही जल्दी भी बन जाता है और छोटे बड़े साइज पे आप देखिए बना सकते हैं। यदि doormat बना रहे हैं तो छोटे साइज पे बनाइएगा, गद्दा वगैरह या फ्लोर मैट चटाई बना रहे हैं तो बड़े साइज पे बना लीजिएगा। और देखिए पुरानी बेकार शर्ट हम सभी लोगों के घरों पे होती ही है, तो यदि आपके पास दुपट्टे नहीं हैं, साड़ी नहीं है, तो इस तरीके की जो बेकार शर्ट होती हैं आप उनको भी इसके अंदर भर सकते हैं। या फिर बच्चों के जो कपड़े होते हैं, जो लंबे लंबे लेगी वगैरह होती हैं, उनको भी आप इसके अंदर भर के रेडी कर सकते हैं। बस देखिए सेफ्टी पिन पे एक तरफ हमको सेफ्टी पिन लगा के रेडी करना है और इस तरीके से देखिए बहुत ही जल्दी जल्दी ना ये भर के भी रेडी हो जाता है। इसको बनाने में ना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप जब बनाएंगे तो देखिएगा आप इसको ना बहुत ही जल्दी जल्दी बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए दूसरी तरफ से इसको हम निकाल के अच्छी तरीके से फैला के इसको हम सेट कर देंगे। तो इस तरीके से जो हमने ये जो सिलाई लगाई है उनके बीच पे हमको इसी तरीके से भर के रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे इनको ना कंप्लीट करके मैंने रेडी कर लिया है। अब हमको लेना है सुई और धागा और इस तरीके से देखिए बारीक बारीक टाँके हमको लगा के इसको पूरा रेडी कर लेना है। और ये जो कपड़े हैं उनको देखिए थोड़ा अंदर की तरफ हम सेट कर लेंगे और बस बारीक बारीक हमको टाँके लगाना है। कोई भी पाइपिंग वगैरह की इसमें कोई भी झंझट नहीं है, बिना फोम के ये बन के रेडी हो जाता है। और जब आप इसको बनाएंगे तो बिल्कुल मार्केट जैसा आपका ये gadda, फ्लोर मैट, doormat, आप इस जो भी बनाना चाहते हैं वो आपका बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए मैं पूरा इस पे ना सिलाई लगा के इसको पहले मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि हम ये साइड पे किस तरीके से हमको जहाँ से हमने कपड़े कट किए थे ना वहाँ पे हमको कैसे सिलाई लगा के रेडी करना है, अभी मैं आपको बताऊँगी। तो पहले मैं इसको पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ एक तरफ और दूसरी तरफ भी मैं सेम तरीके से ही बारीक बारीक टाँके लगा के इसको कंप्लीट कर लूँगी। फिर हम लास्ट पे देखिए ये ये वाली साइड पे हम लगाएंगे सिलाई। अब लास्ट पे यहाँ पे हमको देखिए साइड पे हमको सिलाई लगाना है। जहाँ से देखिए हमने थोड़ा सा जो कपड़ा कट करके निकाला था ना, वहाँ पे हमको सिलाई लगानी है। तो उसके लिए देखिए मैं आपको बहुत ही अच्छा यहाँ पे आइडिया बताने वाली हूँ। जैसे हम पीको वगैरह करते हैं ना, तो ये देखिए इस तरीके से हमको यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो जब आप इस तरीके से सिलाई लगाएंगे तो कोई भी धागे वगैरह आपके बिल्कुल ही नहीं निकलेंगे और बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये जैसे आप मार्केट से ख़रीद के लाते हैं ना, वैसे ही आपका ये गद्दा बन के रेडी हो जाएगा।
तो देखिए मैंने थोड़ा सा लगाया था सिलाई और फिर मैंने पूरा इसको कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए कोई भी धागे वगैरह नहीं निकलेंगे अब, और बहुत ही फिनिशिंग से ये ना चारों तरफ से बहुत ही फिनिशिंग से बन के रेडी हुआ है। और जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो कोई भी नहीं कहेगा कि आपने इसको घर पे बनाया है। तो ये देखिए चारों तरफ से ही ये फिनिशिंग से बना है, बहुत ही अच्छी सिलाई हुई है, बहुत ही अच्छे से ये बन के रेडी हुआ है। कैसा बना कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। और इस तरीके का gadda बना के, फ्लोर मैट बना के, chatai बना के आप बच्चों को देखिए पढ़ाई करने के लिए दे सकते हैं, उनको खाना खाने के लिए आप दे सकते हैं। बहुत ही मुलायम सा बना है, बहुत ही अच्छा है। डोरमैट बना सकते हैं, फ्लोर मैट बना सकते हैं, बड़े साइज पे बना लीजिए, कार्पेट बना लीजिए, gadda बना लीजिए। आज की वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन करिएगा। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो में। Thank you.